Write as a decimal number. तो हमें यहाँ इस रोमन नंबर को एक डेसिमल नंबर में लिखना है। हमारे पास है एल एक्स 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 और इस टेबल में एल हमारा ये 50 को रिप्रेजेंट करता है और एक्स रिप्रेजेंट करता है 10 को, यानी कि हमारा सबसे बड़ा नंबर यहाँ लिखा हुआ है और इसके आगे हमारे छोटे नंबर्स हैं। तो जब भी भी रोमन सिस्टम में एक बड़े डिजिट के आगे छोटे डिजिट्स होते हैं तो हम उन डिजिट्स को आपस में जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर अगर हम जोड़ दें इन सभी को, हमारे पास है L जो कि बराबर है 50 के, और इसमें हमें जोड़ना है अपने तीन टेंस को, यानी कि 50 plus ten plus ten plus ten. तो 50 प्लस 10 होगा 60, प्लस 10 70 और प्लस 10 ये हो जाएगा 80 के बराबर। तो मेरा ये रोमन नंबर ये 80 के बराबर है। इसे चेक करते हैं, आगे बढ़ते हैं। Write as a decimal number. तो हमें इस नंबर को भी डेसिमल में लिखना है। तो हमारे पास है L X X I X और ये नंबर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। तो चलिए सभी Roman numbers के करस्पॉन्डिंग डेसिमल नंबर्स को पहले लिख लेते हैं। L बराबर होता है 50 के, x का मतलब होता है 10, तो इस x के लिए मैं 10 लिख लूंगी, इस x के लिए मैं 10 लिख लूंगी और इस x के लिए भी हम यहाँ 10 लिख लेते हैं। और यहाँ बीच में बचता है हमारा i और i का मतलब होता है 1। तो रोमन number system में जब भी, भी किसी बड़े नंबर के लेफ्ट में बड़े नंबर के पीछे एक छोटा नंबर होता है तो हम सब्ट्रैक्टिव तरीके का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि आई एक्स ये रिप्रेजेंट करता है कि हमें 10 में से 1 घटाना है। तो 10 में से अगर हम 1 घटा देते हैं तो हमें मिल जाता है 9, यानी कि आई एक्स बराबर होता है 9 के। और यहाँ पर हमारे जो बाकी डिजिट्स हैं अगर हम इन्हें देखें तो अब हमारे पास होगा यहाँ पर 50 और फिर हमारे पास होगा यहाँ पर 10, फिर 10 और यहाँ पर हमारे पास है 9। और यहाँ पर बड़े डिजिट के बाद हमारे सभी छोटे डिजिट्स हैं, यानी कि हमें इन सभी को आपस में ऐड कर देना है। तो 50 प्लस 10 होता है 60, 60 प्लस 10 होता है 70 और 70 प्लस 9 होता है 79 के बराबर। तो हमारा ये नंबर 79 को रिप्रेजेंट करता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब एक दूसरी एक्सरसाइज करते हैं। Write 40 as a Roman numeral. तो हमें 40 को एक रोमन नंबर के फॉर्म में लिखना है। तो जब भी भी हमारे पास 4 या 9 का कोई मल्टीपल होता है तो हम सब्ट्रैक्टिव तरीके का इस्तेमाल करते हैं। मेरा मतलब है कि कभी भी 4 और 9 के मल्टीपल को रोमन नंबर में एक्सप्रेस करने के लिए हम एक बड़े डिजिट के लेफ्ट में एक छोटा डिजिट लिखते हैं जो कि सब्ट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करता है।
तो 40 हमारा 40 आता है 10 और 50 के बीच में। तो 40 को लिखने के लिए अगर मैं 50 में से 10 घटा दूं तो मुझे 40 मिल जाना चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पर पहले लिख दूं x और x के बाद अगर मैं L लिख दूं, तो यहाँ पर मैंने एक बड़े डिजिट के लेफ्ट में छोटा डिजिट लिखा है, जिसका मतलब होता है घटाना, यानी कि हम 50 में से 10 घटा रहे हैं और 50 माइनस 10 ये होता है 40 के बराबर। तो XL रिप्रेजेंट करता है 40 को रोमन number system में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Write 38 as a Roman numeral. तो 38 को रोमन में लिखने के लिए हम 38 को तोड़ सकते हैं 30 प्लस 8 में, यानी कि अगर मैं पहले 30 लिख लूं तो 30 हम कैसे लिखेंगे? हमारे पास रोमन नंबर के सभी डिजिट्स यहाँ पर हैं और 30 आता है 10 और 50 के बीच में। तो अगर मैं तीन बार 10 ले लेती हूँ तो अगर मैं एक 10 ले लूं, फिर इसमें अगर मैं एक 10 और ऐड कर दूं और इसमें भी एक 10 और ऐड कर दूं, तो 10 प्लस 10 20 और 20 प्लस 10 30 हो जाता है। तो x x x रिप्रेजेंट करता है 30 को, लेकिन हमें 38 लिखना है। और 8 8 आता है 5 और 10 के बीच में, यानी कि अगर मैं 8 से छोटा नंबर 5 ले लूं और 5 में अगर मैं कुछ वंस ऐड कर दूं तो मुझे 8 मिल जाना चाहिए। तो अगर यहाँ पर मैं अपने 30 में 5 और जोड़ दूं तो ये हो जाता है 35, और अगर मैं इसमें एक 1 जोड़ देती हूँ तो ये होगा 36, ये होगा 37 और ये होगा 38। और ध्यान दीजिएगा कि मैंने यहाँ पर बड़े डिजिट्स के आगे में अपने छोटे डिजिट्स लिखे हैं और ये हमारे एडिशन को रिप्रेजेंट करता है। तो इसे चेक करते हैं और हमने ये कर लिया है।